आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा कराने के लिए चलाई जा रही मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना का आज से पुनः आगाज हुआ। इस सत्र की पहली तीर्थ दर्शन ट्रेन को भोपाल के रानी कमलापति स्टेशन से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने हरी झंडी दिखाकर बनारस के लिए रवाना किया। तीर्थ दर्शन यात्रा में भोपाल और सागर संभाग के नौ सौ चौहत्तर यात्री शामिल हैं। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने लोगों से अपील की है कि तीर्थ यात्रा से आने के बाद गांव में कहना कि धरती बचाना है तो साल में एक पेड़ जरूर लगाओ। दूसरा, गांव में कहना कि कोई नशा मत करो। तीसरा, सबसे कहना जितना बेटों को मानते हो उतना बेटियों को भी मानो। बेटियों के बिना दुनिया नहीं चल सकती। मुख्यमंत्री ने बताया कि अब ये ट्रेनें रुकेंगी नहीं, एक के बाद एक जाती रहेंगी और आपको दर्शन करवाती रहेंगी। इस ट्रेन में यात्रियों के साथ जा रही पर्यटन मंत्री उषा ठाकुर ने बताया कि ये योजना 2012 से शुरू की गई थी और 2018 तक 740 ट्रेनों के माध्यम से सात लाख चालीस हजार लोगों को तीर्थ यात्रा कराई गई है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने आपराधिक प्रक्रिया पहचान अधिनियम 2022 को स्वीकृति दे दी है। इस अधिनियम का उद्देश्य आपराधिक मामलों में पहचान और जांच के लिए अभियुक्तों और अन्य लोगों की शारीरिक माप लेना और उस रिकॉर्ड को सुरक्षित रखना है। इसमें उन लोगों के शरीर की समुचित माप लेने की विधिक या कानूनी स्वीकृति दी गई है जिनके फिंगरप्रिंट, हथेली, पैर, फोटोग्राफ, पलक और रेटिना स्कैन, शारीरिक जैविक नमूनों सहित कुछ अन्य माप की आवश्यकता होती है। ये नया अधिनियम उन्नीस सौ बीस के कैदी पहचान अधिनियम के स्थान पर लाया गया है। लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे भारतीय सेना के उनतीसवें सेना अध्यक्ष होंगे। उल्लेखनीय बात यह है कि लेफ्टिनेंट जनरल पांडे आकाशवाणी परिवार से संबंधित हैं। उनकी मां श्रीमती प्रेमा पांडे आकाशवाणी नागपुर में उद्घोषक थीं। इसके अलावा ये पहला मौका है जब इंजीनियर्स कोर का एक अधिकारी भारतीय सेना का अध्यक्ष होगा। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी में प्रशिक्षित लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे ने दिसंबर उन्नीस सौ बयासी में इंजीनियरिंग कोर में कमीशन प्राप्त करने के बाद से अपने उनचास वर्ष के सेवाकाल में कई अहम जिम्मेदारियां संभाली हैं। राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के अंतर्गत अभी तक एक सौ छियासी करोड़ बहत्तर लाख कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि कल एक हजार दो सौ सैंतालीस लोगों में कोविड संक्रमण की पुष्टि हुई। कोविड से संक्रमित होने की दर शून्य दशमलव शून्य तीन प्रतिशत है और स्वस्थ होने की दर अट्ठानवे दशमलव सात छह प्रतिशत है।
बात करेंगे मौसम की। प्रदेश में चक्रवात के असर से मौसम का मिजाज आने वाले एक हफ्ते में बदल सकता है। इस दौरान तेज धूल भरी आंधी चलने और बादल छाने के साथ गरज चमक के साथ कुछ जगहों पर बूंदाबांदी के भी आसार हैं। इस वजह से पूरे प्रदेश का तापमान दो तीन डिग्री सेल्सियस कम हो सकता है। मौसम विभाग का कहना है कि इससे लोगों को चार पांच दिन गर्मी से कुछ राहत मिलेगी। वरिष्ठ मौसम वैज्ञानिक पीके साहा ने कहा है कि पश्चिमी विक्षोभ बहुत छोटे होते हैं और तेजी से आगे बढ़ते हैं, इसलिए 24 अप्रैल को बादल हट जाएंगे और अगले हफ्ते दोबारा गर्मी बढ़ेगी और लू की स्थिति बनेगी। संतोष ट्रॉफी फुटबॉल चैंपियनशिप में आज कोटापट्टी स्टेडियम में शाम चार बजे गुजरात का मुकाबला सर्विसेज से होगा, जबकि मंजेरी के पायानाड स्टेडियम में रात आठ बजे ओडिशा का मुकाबला मणिपुर से होगा। आईपीएल क्रिकेट में आज नवी मुंबई के डॉक्टर डी वाई पाटिल स्टेडियम में लखनऊ सुपर जायंट्स का मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर से होगा। मैच शाम साढ़े सात बजे से शुरू होगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। पन्ना में जिला कार्यक्रम अधिकारी उदल सिंह ठाकुर ने बताया कि अब कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न की शिकायत ऑनलाइन पोर्टल शी बॉक्स के जरिए की जा सकती है। बालाघाट जिले में जल अभिषेक अभियान के अंतर्गत 112 अमृत सरोवरों का निर्माण किया जाना है। इसी सिलसिले में आज कलेक्टर की अध्यक्षता में एक बैठक हुई। शिवपुरी जिले में मिलावट से मुक्ति अभियान के तहत चलित खाद्य प्रयोगशाला 24 अप्रैल को तहसील पोहरी आएगी। टीकमगढ़ जिले में अतिक्रमण हटाओ मुहिम के तहत ग्राम पंचायत समर्रा में शासकीय जमीन पर अवैध कब्जा करने वाले तेरह लोगों का कब्जा हटाया गया। बैतूल में अक्षय तृतीया के अवसर पर बाल विवाह रोकने के लिए जिला स्तरीय कंट्रोल रूम बनाया गया है। और आगर मालवा कलेक्टर ने नगरीय निकायों और जनपद सीईओ को संबल योजना के प्रकरणों का यथाशीघ्र निराकरण करवाने के निर्देश दिए हैं। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। इजाजत दीजिए। नमस्कार।